बलिया कलेक्ट्रेट सभागार में दिशा की मीटिंग के दौरान जबरदस्त नोग जोख हुई इस दौरान कुछ लोग मीटिंग हॉल के बाहर गाली गलोज करते नजर आई जहां मौजूद सुरक्षा कर्मी ने उन लोगों को बाहर निकाल दिया वहीं दिशा की मीटिंग छोड़ राज्यमंत्री आनंद स्वरूप शुकला वहां से निकले और जिसके बाद बलिया, डियम और एसपी ने मीटिंग हॉल से बाहरा कर मौजूद लोगों को फटकार लगाया और कहा यहां पंचायत नहीं दिशा की बैठक हो रही है और बैठक से संबंधित यहां लोग हैं इसके बाद थोड़ी ही देर में बैरिया विधायक सुरेंदर सिंग दिशा की मीटिंग का बहिश्कार कर चलते बने विधायक ने बलिया सांसर्थ पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि दिशा की मीटिंग में अध्यक्ष जिसको चाहते हैं उसको बैठाते हैं दिशा की बैठाक में बैठने के लिए एक सूची बनती है जो अध्यक्ष मनमानी करते हुए अनावश्यक लोगों को बैठाते हैं गलत काम करने के लिए दबाव बनाएंगे और गलत काम करने देंगे तो मैं उस मीटिंग का चेर्मेन हूं मेरा विश्यक्षा दिखाता है मैं इसे नहीं होने दूगा विधायक का आरोप है कि आप द्वारा अनावस्यक लोगों को बैठाया गया था प्रतिनिज्यों को बै अध्यक्ष जो ही काईगा वही हो जाएगा कि क्या हो गया अरे महाराज अध्यक्ष जो है जिसको चाहता है उसी को जो है बैठाय पर बैठाय का यह मेरे सिधानत और विचारों के खिलाप बैठाक के लिए एक सूची होती है सूची में जो लोग चेडित है उन्हीं को बैठना चाहिए और जो है अध्यक्ष जो है मनमानी करता है खुद जो है अभी सी बाबू के सीपूर के अभी महान आदमी जो है पचीस मिया खेट अपने हड़ अपलिया है अभी मैं विसक उठाना ही वाला था तब तब जो है अब बिच्छ सब यह करने लगे सर और अध् को छाते हैं अब वाई is five बैठना चाहिए जो उनके लोग दीशातितां थी आनमश्यकर करते हैं मंदमानी काम करते हैं हम हम लोग इसका बिरोद करते हैं । सार कौन मनमानी कर रहा था लागी कौन मनमानी कर रहा था आरे आप सांसा बलिया सांसा 120 दी प्लेस्मेंट के साथ हम देंगे आपको मौका लाइफ 24 मीडिय अंसिट्यूट एड्मिशन ओपन रेजिस्ट्रेशन के लिए कॉल करें 9560464170 9560464170